नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मैं कीर्ति और आप देख रहे हैं LIVE10NEWS। Bihar की सियासत फिर उबाल मार रही है। मुख्यमंत्री nitish kumar के कई कदमों ने इंडिया गठबंधन की धड़कनें तेज कर दी है। सभी की जुबान पर सिर्फ एक सवाल चल रहा है, क्या सुशासन बाबू फिर पलटी मारेंगे? इस सवाल का जवाब तो अभी तक नहीं मिला है, लेकिन सियासत में असल बयानों या फैसलों से ज्यादा उन संकेतों को समझना जरूरी है जो किसी भी बड़ी घटना की पृष्ठभूमि तैयार करते हैं। बिहार के साथ भी ऐसा ही हो रहा है। अगर सवाल उठा है तो उसकी भूमि भी तैयार दिख रही है। पिछले कुछ दिनों में बिहार में काफी कुछ बदल गया। अचानक से नीतीश लालू की दोस्ती में दरार दिख रही है। जेडीयू rjd के दिल नहीं मिल रहे हैं। इंडिया गठबंधन में भी खींचातान बढ़ सी गई है। यानी कि हर डिपार्टमेंट में एक ही संकेत मिलता दिखाई दे रहा है। हर डिपार्टमेंट से पलटी का समय आ गया है। nitish kumar ने पहले भी ऐसी पलटियां मारी है, सभी को चौंकाते हुए कई बार गठबंधन बदले हैं। इस बार भी कई ऐसे फैक्टर दिखाई दे रहे हैं जिससे अटकलें तेज है कि nitish kumar क्या फिर एनडीए से हाथ मिला लेंगे। अब नीतीश मोदी के कदमों पर बात करेंगे, यानी कि नीतीश और मोदी सरकार के क्या कदम होने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले rjd की बयानबाजी से शुरू करते हैं। लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी यादव ने गुरुवार सुबह को एक्स प्लेटफॉर्म पर दो पोस्ट शेयर करे। दोनों पोस्ट से एक ही संदेश निकला, बिना नाम लिए nitish kumar को आईना दिखाना है। पहली पोस्ट में रोहिणी ने सीधे तौर पर लिखा कि समाजवादी पुरोधा होने का करता वही दावा है, हवाओं की तरह बदलती जिनकी विचारधारा है। दूसरी पोस्ट में एक और सियासी चौका मारते हुए उन्होंने कहा कि खीज जताए क्या होगा जब हुआ ना कोई अपना योग्य विधि का विधान कौन टाले, जब खुद की नीयत में ही हो खोट। अब लालू की बेटी के बयान जेडीयू और nitish kumar पर तंज माने जा रहे हैं। सामने से आकर किसी ने कुछ नहीं बोला, लेकिन संकेत साफ दिए गए हैं। इससे पहले सीएम nitish kumar ने भी कर्पूरी ठाकुर का जिक्र कर कह दिया था कि कर्पूरी ठाकुर ने कभी भी अपने परिवार को आगे नहीं बढ़ाया। आजकल लोग अपने परिवार को बढ़ाते हैं। अब यहां पर नीतीश का निशाना किस तरफ था, इसका अंदाजा लगाना शायद मुश्किल नहीं है। अब परिवारवाद के जरिए अगर लालू पार्टी को नीतीश ने घेरा है तो कर्पूरी ठाकुर के जरिए फिर एनडीए से उनकी नजदीकियां भी बढ़ी है। कुछ दिन पहले ही केंद्र सरकार ने बिहार के पूर्व सीएम कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने का ऐलान किया। लंबे समय से सीएम nitish kumar की ये मांग थी। उन्होंने यूपीए सरकार के दौरान भी इस मुद्दे को उठाया था, लेकिन जो सम्मान तब नहीं दिया गया, मोदी सरकार ने लोकसभा चुनाव से ठीक पहले वो देने का काम किया।
जानकार मानते हैं कि पिछड़ों के बीच में इस कदम से बीजेपी और मजबूत हो जाएगी, लेकिन इसका एक पहलू ये भी है कि एक भारत रत्न ने फिर बीजेपी और जेडीयू को एक दूसरे के करीब ला दिया। नीतीश की डिमांड क्योंकि केंद्र ने पूरी की है, ऐसे में पीएम मोदी से लेकर बीजेपी को लेकर सीएम का मिजाज कुछ बदला है। उसके ऊपर जिस तरह से nitishkumar ने कर्पूरी ठाकुर पर दो बधाई संदेश दिए, उसने भी काफी कुछ साफ कर दिया। पहले संदेश में बिना पीएम मोदी का नाम लिखे बधाई, दूसरे में पीएम मोदी को जोड़कर बधाई, यानी कि किससे गुड बुक्स में आने का प्रयास, किसके गुड बुक्स में आने का प्रयास कर रहे हैं, उसकी झलक मिल जाती है। अब अगर कुछ बयानबाजी ने सियासी माहौल को गर्मा दिया है, गर्म किया है, इसके साथ साथ नीतीश के इतिहास ने भी काफी कुछ बताने का काम किया है। नीतीश का इतिहास ही पलटने वाला रहा है, जिसने उनको नाता टूटता है, जिससे भी उनका अगर नाता टूटता है कुछ सालों बाद उनके साथ ही उनका गठबंधन बन भी जाता है। उनका सिर्फ एक उद्देश्य रहा है, हर कीमत पर सत्ता में बने रहना, फिर चाहे वो लालू के साथ समझौते से हो या फिर बीजेपी के साथ गठबंधन से। इस बार माहौल ऐसा बन रहा है कि नीतीश फिर एनडीए के साथ जा सकते हैं। अगर सिर्फ कुछ साल पहले तक की बात करें तो नीतीश ने सबसे पहले एनडीए का साथ तब छोड़ा जब नरेंद्र मोदी को बीजेपी ने अपना पीएम उम्मीदवार बनाया था। जी हां, एनडीए का साथ उस वक्त नीतीश ने छोड़ा था। इसके बाद जब महागठबंधन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे, उन्होंने लालू का साथ भी छोड़ दिया। इसके बाद जब बीजेपी ने अपनी तरफ से प्रेशर पॉलिटिक्स खेली, नीतीश ने फिर पाला बदल लिया। अब फिर चुनाव आ रहे हैं, नीतीश किस पाले जाते हैं, क्योंकि बिहार की राजनीति में बहुत कुछ पकड़ा है। अब ये किस जगह पर पहुंचता है, इससे क्या बनकर निकलता है, ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन जो भी कुछ होगा हम आप तक लेके जरूर पहुंचेंगे, तो आप निश्चिंत होकर बैठ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।